नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना channel A to Z repairing में। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि लॉकडाउन की वजह से अभी हमारे चैनल पे प्रॉपर वीडियो नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों इसका रीज़न ये था कि पहले मैं दुकान में वीडियो को कैमरे से शूट करता था और कंप्यूटर पर एडिटिंग करता था। तो दोस्तों अभी घर पे हमारे पास बढ़िया फ़ोन नहीं होने के कारण मैं वीडियो को नहीं बना रहा था। तो दोस्तों अब जो मैं फाइनली पोको एम टू प्रो का फ़ोन ले चुका हूँ और साउंड क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए मैं बोया का M1 mic ले लिया हूँ Amazone से, जो कि सात दिन लगे हैं आने में। तो चलिए आज इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिला है। और दोस्तों साथ में मैं आपको बता दूं कि ये जो साउंड सुन रहे हैं यह Boya M1 mic का साउंड है। वॉइस को मैं अलग से ऐड किया हूँ। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताएं कि साउंड क्वालिटी कैसा है Boya M1 mic का। तो दोस्तों डब्बे को रेपर से अलग कर लेते हैं और देखते हैं डब्बे में क्या क्या मिला है। तो ये एक हमारे पास पाउच है जो कि इसके अंदर जो है माइक है और डब्बे के अंदर एक यूज़र गाइड है जो कि माइक को कैसे यूज करना है ये इसमें बताया हुआ होता है। इसको आप पढ़ भी सकते हैं, नहीं भी पढ़ सकते हैं। और देखते हैं पाउच में क्या मिला है। तो ये इसमें कुछ पिन वगैरह है, तो इसको हम बाद में देखेंगे, अभी इसको रख देते हैं। अभी पहले माइक को देखते हैं कि इसमें माइक का क्वालिटी कैसा है, बिल्ड क्वालिटी कैसा है माइक का। तो ये हमारा माइक है और इसमें जो है स्मार्टफोन और कैमरा दोनों के लिए होता है। और बाकी जो है इसका ये जो जैक है ये 3.5 mm का जैक है। और दोस्तों जब मैं ऑर्डर किया था तो इसके साथ एक एक्स्ट्रा नॉइज फिल्टर जो है कैप था बड़ा सा, तो वो डब्बे में नहीं है और ना ही पाउच में देख सकते हैं। तो ये हमारे साथ चीट हो चुका है। और आगे देखते हैं और इसका तार का जो है लेंथ लगभग हमें पाँच छः मीटर का लेंथ लग रहा है, वो ठीक है। और इसका जो माइक देख सकते हैं ये माइक है और इसके अंदर और ये 3.5 mm का जैक है। और इसमें जो है एक पिन जो ये दिख रहा है आपको, ये डीएसएलआर के लिए, इसको लगा करके डीएसएलआर कैमरे में इसे यूज कर सकते हैं। और ये कॉलर ग्रिप है और इसके साथ ये जो है छोटा वाला नॉइज कैंसिलेशन कैप है, एक कैप बड़ा वाला था जो कि नहीं मिला है। और ये हमारा डेढ़ वोल्ट का बैटरी है। तो यही सब कुछ था इसमें। बाकी इसका साउंड क्वालिटी कैसा है ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।